आज हम देखेंगे परिमेय संख्याओं के योग एवं व्यवकलन पर गुणन की वितरकता से संबंधित कुछ गलतियाँ। गलती एक, योग या व्यवकलन पर गुणन का वितरण सही प्रकार से न करना। कुछ बच्चे योग या व्यवकलन पर गुणन का वितरण करते समय कुछ गलतियाँ करते हैं। साधारणतः यह बीजगणित में अधिक देखा जाता है। उदाहरण के लिए यदि बच्चों को कहा जाए कि एक बटे सात गुणा कोष्ठक में दो एक्स ऋण पाँच का वितरण कीजिए तो बच्चे इसे एक बटे सात गुणा दो एक्स ऋण पाँच इस प्रकार लिखते हैं। वे कोष्ठक के बाहर की संख्या का अंदर लिखी दोनों संख्याओं से गुणन नहीं करते, बल्कि सिर्फ पहली संख्या से गुणन करते हैं। ध्यान रहे, सही परिणाम प्राप्त करने के लिए कोष्ठक के बाहर लिखी संख्या का गुणन कोष्ठक के अंदर लिखी सभी संख्याओं से करना आवश्यक है। गलती दो, साहचर्य गुण यानी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी और वितरण गुण में भ्रम। कुछ बच्चों को साहचर्य गुण और वितरण गुण में भ्रम होता है क्योंकि दोनों गुण कोष्ठकों के प्रयोग से संबंधित है। यदि उन्हें पूछा जाए कि दो बटे तीन गुणा कोष्ठक में एक बटे पाँच धन तीन बटे ग्यारह बराबर कोष्ठक में दो बटे तीन गुणा एक बटे पाँच धन दो बटे तीन गुणा तीन बटे ग्यारह, दिए गए समीकरण यानी इक्वेशन में कौन से गुण का प्रयोग हुआ है, तो कोष्ठकों को देखकर वे बताते हैं कि इस समीकरण में साहचर्य गुण का प्रयोग हुआ है। यह समझना आवश्यक है कि यहाँ योग का गुणन पर वितरण किया गया है। चलिए इस गलती को एक आसान उदाहरण से दूर करें। मान लीजिए एक थैले में पांच अमरूद और तीन आम रखे गए और ऐसे सात थैले हो तो फलों की कुल संख्या क्या होगी? हम एक थैले में कितने फल रखे हैं यह ज्ञात करके इनका गुणा सात से कर सकते हैं, यानी सात गुणा पाँच धन तीन, या हम सभी थैलों में अमरूद और आम की संख्या अलग-अलग ज्ञात करके इनका योग कर सकते हैं, जैसे सात गुणा पाँच धन सात गुणा तीन। दोनों तरीकों से फलों की संख्या बराबर ही आएगी।
यहाँ हमने सात से पाँच और तीन दोनों को गुणा किया है। इस तरह से यहाँ हमने योग का गुणन पर वितरण किया है। यह परिमेय संख्याओं के संदर्भ में भी सत्य है, इसलिए इस समीकरण में वितरण गुण का प्रयोग किया गया है। गलती तीन, परिमेय संख्याओं के चिन्हों पर ध्यान न देना। व्यवकलन पर गुणन की वितरकता का प्रयोग करते समय कुछ बच्चे परिमेय संख्याओं के चिन्हों पर ध्यान नहीं देते। यदि बच्चों से पूछा जाए कि ऋण एक बटे चार गुणा कोष्ठक में एक बटे पाँच ऋण तीन बटे पाँच का परिणाम क्या होगा, तो कुछ बच्चे इसे इस प्रकार हल करते हैं। प्रश्न हल करने का यह तरीका गलत है। इसका सही हल इस प्रकार है। इसलिए वितरकता का प्रयोग करते समय चिन्हों पर ध्यान देना जरूरी है। आज हमने देखी परिमेय संख्याओं के योग एवं व्यवकलन पर गुणन के वितरकता संबंधित कुछ गलतियां।